बीते दिनों ट्रक ड्राइवरों की हड़ताल से चरमराई व्यवस्था से निपटने durg जिला प्रशासन ने न सिर्फ ड्राइवरों की हड़ताल समाप्त कराई, बल्कि आम लोगों की पेट्रोल डीजल को लेकर परेशानी से बचाने बाकायदा आपूर्ति सुनिश्चित कराई।
नए परिवहन कानून को लेकर पिछले दो दिनों से प्रदेश भर सहित durg शहर में ट्रक ड्राइवरों की हड़ताल के कारण आम लोगों को अव्यवस्था और खासी दिक्कतों का सामना करते देखा जा रहा था, जिस पर संज्ञान लेते हुए durg जिला प्रशासन ने ट्रक चालकों की देशव्यापी हड़ताल को देखते हुए durg कलेक्टर पुष्पेंद्र कुमार मीणा द्वारा सभी एसडीएम, खाद्य विभाग, परिवहन विभाग एवं राजस्व विभाग के अधिकारियों की बैठक लेकर जिले में अति आवश्यक वस्तु की आपूर्ति जैसे कि पेट्रोल, डीजल, दवाई, घरेलू एलपीजी आदि की किसी प्रकार की कमी न होने पाए, इसको लेकर व्यवस्था करवाई, जिसके चलते बाकायदा पुलिसिंग वाहन के पीछे पेट्रोल से भरी ट्रकों को उचित स्थान ले जाया गया। इसी कड़ी में durg के पटेल चौक से भी इन पेट्रोल से भरी वाहनों को ले जाया गया। इसी कड़ी में वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक आर जी गर्ग ने कहा कि कानून व्यवस्था में किसी प्रकार की ढिलाई नहीं की जाएगी। अति आवश्यक वस्तु की आपूर्ति के लिए आरटीओ के अधिकारी की मदद से लाउड स्पीकर के माध्यम से ट्रक चालकों को हिदायतें दी जाएगी। ट्रक ड्राइवरों को समझाइश देते हुए बताया जाए कि ये कानून हिट एंड रन कानून में सख्ती लाने देश में यातायात व्यवस्था सुलभ होगी तथा सड़क दुर्घटनाओं में अंकुश लगने में ये कानून अति आवश्यक पहल है।
सभी को नमस्कार। मैं राम गोपाल गर्ग, एसएसपी durg, आप सभी को आगाह करना चाहता हूँ कि जो नया कानून भारतीय न्याय संहिता की धारा 106, इसके बारे में हमारे जो ट्रक और अन्य भारी वाहन चालक हैं उनको भ्रमित किया जा रहा है, उसके बारे में मैं थोड़ा विस्तार से बताना चाहता हूँ। यह कानून के मुताबिक अगर कोई भी वाहन चालक रैशली या नेग्लिजेंटली मीन्स उतावलेपन में या लापरवाही पूर्वक किसी गाड़ी से चलाकर अगर किसी व्यक्ति का एक्सीडेंट करता है और उसकी मृत्यु हो जाती है और उसके पश्चात वह पुलिस को सूचना नहीं देता या मजिस्ट्रेट को सूचना नहीं देता और जगह से वहाँ से फरार हो जाता है, तो उन व्यक्तियों पर यह धारा लागू होगी जिसमें कि 10 साल की सज़ा और 5 लाख रुपए जुर्माना का प्रावधान है। अन्यथा यह धारा किसी भी व्यक्ति अन्य व्यक्ति पर लागू नहीं होती है। तो जो तरह तरह की भ्रांति फैलाई जा रही है कि सारे जो हमारे चालक बंधु हैं वो इस किसी प्रकार की भ्रांति में ना आएँ और अगर आप सावधानी पूर्वक गाड़ी चला रहे हैं और नियमों का पालन करते हुए गाड़ी चला रहे हैं तो किसी को भी इस धारा से डरने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं ये हमारे सभी ट्रक चालक भाइयों से आग्रह करता हूँ कि वो कानून व्यवस्था को बनाए रखें और किसी प्रकार की आपको इस धारा से डरने की ज़रूरत नहीं है। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.
Grand ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.